आवले का इतना उत्पादन इस देश में होता है आप जानते हैं बहेडा इतना मिलता है, हरडे इतना मिलता है और लगबग भोकट की स्थिती में मिलता है अब पता नहीं कौन-कौन लोग उसी आवले को 200-200 रुपाई किलो चवन प्राश मना के बेच ले यह जो चवन प्राश है ना, यह त्रिफला चूण से कई-कई गुना नीचा है चवन प्राश में जितना खर्चा कर रहे हैं, उससे बहुत कम खर्चे में आप त्रिफला खाईए चवन प्राश से भी ज्यादा से तो मेरी आपको आज के लिए यह आपरी सुत्र थी कि आप अपने जीवन में बात, पित, कफ तीनों को सम रखना चाहते हैं तो आवला, हरडे, बहेडा, हरडे, बहेडा, आवला इन तीनों का उप्योग करना सीख लीजे घर में हमेशा इसको डब्बे में बना के पाउडर के रूप में रख लीजे अब आप कहेंगे इन तीनों को एक साथ खाएं आप अकेला आवला भी खा सकते हैं आवला तीनों दोश दूर करता है, बात, पित, कफ हरडे तीनों दोश दूर करता है, बात, पित, कफ और बहेडा तीनों दोश दूर करता है, बात, पित, कफ अब आपको आखरी एक छोटी सी बात कह दू कि आप में से किसी को भी ये तकलीफ है कि आपके शरीर में मेद बढ़ा हुआ है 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 कफ बढ़ा हुआ है सीधी सी बात तो आप त्रिफला काईए, कब खाना है, आपको रात को नहीं खाना है, सबेरे खाना है, जिनको भी मास बढ़ा है, शरीर पर मेन बढ़ा है, उनको अगर छाटना है, इसको कम करना है, तो त्रिफला सबेरे खाना है, आमला सबेरे खाना है, आप त्रिफला नहीं खा सकते तो और आबले के बारे में आज के जो वेग्या निक के रहे हैं वो कहते हैं कि दुनिया का सबसे अच्छा एंटी ऑक्सिडेंटल फल कोई है तो वो यही है एंटी ऑक्सिडेंट माने जो ऑक्सिडेशन की क्रिया को कम करें और शरीर में हमेशा ऑक्सिडेशन चलता है ऑक्सिडेशन में उम्र कम होती है शरीर के हर अंग का च्छय होता है तो अगर उम्र बढ़ानी है और अंगों का च्छय बचाना है तो आवले से अच्छी कोई चीज लई देनिक जीवन में भोजन में इसको जरूर धारण करिये बागवटी जी कहते हैं कि जब त्रिफला खाएं आवले के बारे में तो वो कुछ नहीं कहते हैं वो कहते हैं साल वर खाओ, दो साल खाओ, रोज खाओ कोई दिख खाओ, त्रिफला खाएं तो तीन महीने लगाता है और खाने के बाद थोड़े दिन छोड़ देना तीन महीने तीन महीने 90 दिन खाके थोड़े दिन चोड़ देना माने 15-20 दिन चोड़ देना फिर अगले तीन महीने खा लेना फिर 15-20 दिन चोड़ देना फिर तीन महीने खा लेना क्यों खर लेना ऐसा वो कहते हैं कि ये छोड़ना जरूरी है बीच में नहीं तो शरीर को आदत लग जाती है और वो आपने अगर छोड़ा नहीं तो आपको कुछ दुश्परिणाम भी दे सकता है लगातार अगर त्रिफला खाया तो कई दिन ऐसा लगेगा कमजोरी आ गई अगर बीच में छोड़ा नहीं तो छोड़ के खाना अब किसी व्यक्ति के लिए यह छोड़ने का समय है वो तीन महीने से थोड़ा पहले भी हो सकता है जादा भी हो सकता है इसलिए मैंने बीच का बताया तीन-तीन महीने करके छोड़ छोड़ के खाना अब आज के लिए सूत रित नहीं आगे प्रश्ण जी मात्रा कितने मात्रा मैं बता देता हूँ जिनको वजन कम करना है वजन कम करने के लिए त्रिफला या आवले का उपयोग करना है तो आवला तीन से चार और त्रिफला हमेशा बड़ा टी स्पून एक तो छोटी चम्मच होती है एक थोड़ी बड़ी चम्मच तो एक चम्मच हाँ गुड़ के साथ सुबह नहीं तो शहद के साथ और जिनको रेचक के रूप में उपयोग करना पेट साफ करने के लिए आथों की सफाई करने के लिए वो रात को खाएं रात को भी आवला ल चुन और गुड़ को ऐसे हाथ से मसल दो वो लड़ू जैसा हो जाएगा गुड़ उसको अपने में समा लेगा फिर गुड़ खालो पीछे से थोड़ा दूद पीलो मैंने आपको कहा था कि बागवट्टी जी कहते हैं कि दूद एक ही चीज़ के साथ पिया जा सकता है वो ह आपको शकल से दिखा देगे या कल यहां मंगवा के थोड़ा रख दीजे पहचान करने के लिए के हर क्या है बहेड़ा क्या है आवला तो आप सब पहचाने जी हरा को कड़का बोलते हैं हरा को कड़का बहरा को तानी काई बहरा को तानी काई आमला को पाल नेली काई आमला को पाल ने लिखा या ने लिखा इसी देखा दीजे यह तिमुन हो यह प्रदीप भाई ने एक सवाल पूछा है कि अगर हम वजन कम करने के लिए या मास कम करने के लिए खाना चाहते हैं तो दो बार खा सकते हैं बिलकुल नहीं एक ही बार के लिए नियम है सुभई ही जो बाजार में त्रिफला चूरन मिलता है वो खा सकते हैं मेरी आपको एक विंती है, बाजार का त्रिफला चून लाने से अच्छा है, बाजार से आवला लाना, बहेडा लाना, हरडे लाना, कूट पीस के अपने घर में बनाना, क्योंकि बाजार में कई बार बहुत सारी चीज़ें हैं, जो कॉमर्शलाइज हो चुकी हैं, और उनके असर अगर कम हुए तो आप बागवट को गाली देंगे, इसलिए रौ मिटीरियल लाके घर में तयार करना, कूट पीस के, जी, आप में घुड की बहुत मार्कवर पूरनता बताएं, परन्तो डाइबिटिस पेशन्स क्या करें उसके लिए, गुड आप डाइबिटीस में खाईये, भर पेट आवले के साथ खाईये, त्रिफला के साथ खाईये, कोई तकलीफ नहीं, कोई तकलीफ नहीं है गुड खाने में, डाइबिटिक लोग भी गुड खा सकते हैं, शुगर ना खाएं, आप बिल्कुल चिंता मत करिए, आप भगवान की दी गई जो शक्कर ह जूस में है फल में वो आपको शायद मालूम है या नहीं शक्कर जो है ना शुगर इसके कई रूप है एक है ग्लूकोज एक है सुरुक्रोज एक है फ्रक्ट्रोज तो ये जो फल वगेरा की शक्कर है ये फ्रक्ट्रोज फॉर्म की जादा होती है और ये आसानी से डाइजेस होती है गुड की भी उसी केटेगरी में आती है तो आप चीनी मत खाईए गुड का सकते हैं शहद खा सकते हैं फल खा सकते हैं मीठे कोई भी फल खाने में तकलिफ नहीं है बशरते की सेते हैं त्रिफला का सेवन करे। क्योंकि वात कम करेगा। थिर्फला में तीनों चीज़ हैं जो यो वात नशक हैं, रात देखिए, मैं अब थोढ़ा बताई दूँ, वावासिर अगर किसी지 को है ठीक करने के लिए त्रिफला लेना चाहते हैं तो रात को लें मूडव्याद पाइल्स जिसको का आप कहते हैं हेमरोइड वो जब भी ठीक करने के लिए त्रिफला लें तो रात को लें भगंदर ये ठीक करने के लिए त्रिफला लें तो रात को लें माने मेरे कहने का है पे खाने के बाद लेंगे रात को और सबेरे लेंगे खाने के पहले खाने के यह नहीं नाश्टे के भी पहले चालीस मिनट नाश्टा करने से चालीस मिनट पहले जी आपने बताया कि त्रिफला एक दो तीन के अनुपात में बनावें तो आपने जो मुंबई वाली बात करी तो मुंबई वाले बैसाब को पहले आपने एक दो तीन के अनुपात वाला दिया वो जो बरावर काम ने किया तो फिर आपने समकालिन दिया वो भीकुल ठीक होगे तो ये क्या प्रोसेस होगा ये सवाल थोड़ा टेक्निकल है इसमें हुआ क्या कि जब आपने में हरडा बहेडा और आपने को एक दो तीन के अनुपात में हम रखते हैं तो आपने जादा है आप निश्चत रूप से देखें तीन मात्रा है आपने जादा है क्योंकि रेडियेशन से वो एक्स्ट्रा होता है तो हमने देखा आवला अगर मात्रा उनके साथ है तो वो काम नहीं कर पा रहा है अतना जब तीन मात्रा का है क्योंकि जो चीज पहले से बढ़ी है वो और बढ़ाएगा तो फिर हमने इसको कम कर दिया हरडे और बहड़ा को बढ़ा दिया तो सम हुआ तो रिजल्ट तुरंट आ गया तो ये रेडियेशन जैसे गंभीर बीमारियों में कैंसर जैसे गंभीर बीमारियों में इस तरह का उपयोग होता है आवला हरडे बहड़े का बढ़ा बर मात्रा में लेकिन बाकी जो साधरन बीमारियां हैं, उनमें एक, दो, तीन ही रहता है। क्योंकि आपको कई जगे कैलशियम की ज़रूरत है, विटेमिन सी की ज़रूरत है। जितने लोग मोटे हैं, उतना शरीर में विटेमिन सी कम है। जितने लोग मोटे हैं उतना कैल्शियम कम है तो कैल्शियम कम है विटेमिन सी कम है तो मैं आप से कहूंगा ही कि आम लातीन मातरा में लो तो वो बढ़े तो बाकी चीज़ें कम हो पार बाकी चीज़ें लो जाया जाएं।